दोस्तों मैं आज अपना स्पैट्रै प्लांट दिखाना चाहती हैं जो छोटा से लगा था था काफी बड़ा हो गया है क्यानि देर सारे प्लांट लगाया है एक चोटे-चोटे फेलान की इसरे निकालकर इनकूर निकाला था यह यहां से निकाल कर और फीट लगाई थे बहुत ही असानी से लग जाते हैं यह प्लांट इधर से ऐसे कट कर लो आप किसी भी प्लांट के साथ ऐसे रख दो बस कुछी दिनों में यह अच्छे से लग जाएगा एक प्लांट यह लगा रखा बहुत ही अच्छे से चाट रहा है इसके देखो छोट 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 प्लांट भी आ गए है और इधर भी लगा रखा मैंने यह भी बड़े अच्छे से लगे हैं इसके साथ इदेखो इसमें भी लगा रखे हैं बहुत ही अच्छे से लगे हैं और और एक यह भी है उन्हें धेड़ सारे लगा रखें बहुत ही प्यारे लगते हैं संद्र गर्मियों में थोड़े इनके पत्ते जल जाते हैं कि सर्दियों में बहुत ही अच्छे से जलता है एक राण और छोड़ छोड़े वाइट फूल आतने हैं अभी तो है नहीं में दिखने में भी सुन्दर लगता है हैंगिंग में लगा सकते हैं बहुत अच्छे से लगेगा और बहुत ही असाने से लग जाता है देखो इनके नीचे यह यड़ बनी में यह यह इसको कहीं में अटैच कर दो प्लांट लग जाएगा इसके एक हो रार खाई आप इसको ऐसे बांद कर भी रख सकते हैं डंडे के साथ अब मैंने बांदा नहीं है बांदों के तो दिखाएंगे आपको मटके में लगा रखा काफी अच्छे से ग्रोंगे के देख सारे प्लांटा रखें आप इसको चाहे हैंगीं में लबा सकते हो बहुत अच्छे का अज्छतना रहे हैं है है मैं कर देख युद्रेस प्लांट को लेक आई थी तो यह एक ही प्लांट आई धिरस के निच्छे से लौमें प्लांट आने लग Me और इनके निच्चे छोटी-छोटी कांठे बने होती है चीटे रंगे लगा सकते हो इनको भी लगाकर निकालकर लगा सकते हो बहुत ही असानी से एजी ग्रोव है खास इसको खाद की जरूरत नहीं होती है कि बहुत ही प्यारा लगता ही है कि मैंने फोटे से प्लास्टिक के कपन में भी लगा रुका है ऐसी अटैज कराया है देखो बहुत ही अच्छे से लग गया ही जेस्ट पड़ा वाद है हारा वारा पत्तियां देखो इसकी बहुत प्यारी लगती है और धीरी धीरी ये मर जाएगा दुपा मैंने नाइनो को लोग के साथ अटैज करकर ऐसे लगा दिया था मिट्टी में नहीं लगाया था ऐसी उपर रग दिया थे देखो इसके निच्छे तक इसके जड़े में जैसे मैंने यह लगाया है बस यासे आप इसके साथ अपने आपी यह जड़ी पकड़ लेगा दिरी दिरी और आप एक ही प्लांट से धीर सारे प्लांट त्यार कर सकते हो अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा प्लीज लाइक करना सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को